अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चिकन कीमा की रेसिपी और ये बहुत ही फटाफट से बन जाता है। तो इस रेसिपी को ज़रूर एक बार आजमाइए अपने घर पे और अगर आपको अच्छी लगती है तो मेरी रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद हमें कमेंट करके बताएँ कि आपको आज की मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, चलिए हम फटाफट से आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले ले लेंगे यहाँ पे चिकन। मैंने यहाँ पे अढ़ाई सौ ग्राम चिकन लिया है, बोनलेस चिकन। बस इस तरह से आपको टुकड़ों में कट कर लेना है। अब मैंने ले लिया है यहाँ पे मिक्सर जार और सारे चिकन को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे हम ढक देंगे। ढकने के बाद इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। दो से तीन बार आप इसे ग्राइंड कर लीजिए, बिल्कुल ही बारीक। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने चिकन का कीमा बना लिया है मिक्सर जार में। तो अब हम ले लेंगे यहाँ पे एक नॉनस्टिक पैन और इसमें मैंने डाला है टू टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। हमें इसमें ज़्यादा तेल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो हम यहाँ पे फ्लेम को हाई कर देंगे। ये रेसिपी Tiffin box के लिए बिल्कुल ही परफेक्ट है क्योंकि इसमें ग्रेवी नहीं है और बहुत ही कम स्पाइसेस में ये बनकर रेडी हो जाता है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है चार से पाँच करी लीव्स, जिसे मैंने बीच से टुकड़ों में कट कर लिया है। अब मैंने इसमें डाला है वन फोर टेबल स्पून जीरा। मैंने यहाँ पे साबुत जीरा का यूज़ किया है। और अब हम इसमें डाल देंगे तेज़पत्ता। एक मैंने तेज़पत्ता लिया है जिसे मैंने बीच से इस तरह से क्रैक कर लिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च, जिसे मैंने इस तरह से मीडियम चॉप कर लिया है। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करती हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा दीजिए। और अब मैंने इसमें डाल दिया है शिमला मिर्च एक कटोरी, यानी यहाँ पे मैंने आधे शिमला मिर्च का यूज़ किया है और इस तरह से मैंने मीडियम चॉप कर लिया है। इसे हमें हाई फ्लेम पे सौटे कर लेना है एक से दो सेकंड के लिए। अब मैंने इसमें डाल दिया है ताज़ा हरा मटर एक कटोरी, छोटी कटोरी से मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। इसे भी हमें हाई फ्लेम पे ही सौटे करना है एक से दो सेकंड के लिए। तो देखिए यहाँ पे वेजिटेबल का कलर बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपना नमक। हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे नमक का यूज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम या ज़्यादा कर सकती हैं। और वन टेबल स्पून हम ले लेंगे यहाँ पे लाल मिर्चों का पाउडर। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो हाफ टेबल स्पून कर दीजिए। हाफ टेबल स्पून मैंने लिया है यहाँ पे काली मिर्चों का पाउडर।
और वन फोर टेबल स्पून हम डाल देंगे यहाँ पे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर का हमने यहाँ पे ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। वन टेबल स्पून मैंने डाला है यहाँ पे धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून जीरा पाउडर। और अब हम यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल ही लो कर देंगे, क्योंकि जब आप पाउडर मसाले का यूज़ करें तो फ्लेम को आप बिल्कुल ही लो कर दें, वरना हमारे पाउडर मसाले जल जाते हैं और टेस्ट बहुत ही ख़राब हो जाता है। तो इस बात का फ्रेंड्स आप ध्यान रखिए। तो देखिए मैंने इसे थोड़ा सा भून लिया है। अब मैंने इसमें शामिल कर दिया है चिकन का कीमा। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा मिक्स कर दिया था, तो अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है। वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और इसे डालने के बाद मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। तो अब हमें चिकन को इस तरह से ही मिक्स करना है, क्योंकि चिकन बहुत ही जल्दी जम जाता है। तो इस तरह से बिल्कुल ही आप स्पून की हेल्प से इसे मिक्स करिए। अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है एक टमाटर। मीडियम साइज़ का आप टमाटर यूज़ करिए। अगर चिकन की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप टमाटर की क्वांटिटी को भी बढ़ा दीजिए। अब मैंने इसमें डाल दिया है एक छोटे गिलास से पानी, ताकि सारे मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो जाए और टमाटर भी गल जाए। तो इसे डालने के बाद मैंने इसे ढक दिया है पाँच मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए हम खोल करके देखते हैं और हमारे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, यानी गल चुके हैं। फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को Tiffin box के लिए यूज़ कर सकती हैं, क्योंकि ये बहुत ही फटाफट से बन जाती है और ये रोटी और पराठे के साथ तो बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। तो अगर आप चाहें तो इसे Tiffin box में भी दे सकती हैं। और फ्लेम को मैंने यहाँ पे अभी हाई रखा है, क्योंकि हमें इसका पानी अच्छे से सुखा देना है। तो इस तरह से करते हुए मैंने सारे चिकन को अच्छे से मिक्स कर दिया है। फ्रेंड्स, तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आती है तो मेरी रेसिपी को लाइक कर दें, शेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल को पहली बार देखा है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे चिकन के कीमा का पानी सूखने लग गया है। मैंने इसे ड्राई ही पकाया है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़े से आप ग्रेवी रख सकती हैं, लेकिन ये ज़्यादा टेस्टी ड्राई में ही लगता है। तो अब मैंने यहाँ पे लास्ट में ऐड कर दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे one four table spoon homemade garam masala powder. अगर आपके पास होममेड गरम मसाला पाउडर नहीं है तो आप मार्केट का कोई से भी ब्रांड का गरम मसाला पाउडर यहाँ पे यूज़ कर सकती हैं। अब हम इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम ही रखा है। तो बस हमारा चिकन का कीमा बस रेडी ही होने वाला है एक से दो मिनट में।
तो देखिए, मैंने इसमें अच्छे से सारे पानी को ऑब्जर्व करा दिया है। और लास्ट में हम यहाँ पे ऐड करेंगे नींबू का रस। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने यहाँ पे लास्ट में ऐड कर दिया है आधे नींबू का रस। तो इसे ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पे इसे मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद आप इसे एक से दो मिनट के लिए ढक दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसे सर्व कर लिया है थोड़े से हरी धनिया और नींबू के टुकड़े के साथ। तो आप इसे रोटी या पराठे के साथ सर्व करिए। तो फ्रेंड्स, आपको इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना चाहिए कि ये बहुत ही फटाफट से बन जाती है रेसिपी और बहुत ही आसान तरीके से ये रेसिपी बन जाती है। तो इस चिकन के कीमे को ट्राई करिए और हमें कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो पर एक और नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।